हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने वाले हैं practice Set 1.2। ये प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करने से पहले इसके कुछ रूल्स हैं जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, वो भी हम देख लेते हैं। तो पहले हम इसके सारे रूल्स को समझ जाते हैं कि हम किसी भी Rational नंबर को कंपेयर कैसे करते हैं, लाइक like कौन इक्वल है और कौन उसमें लेस देन है या ग्रेटर देन है। तो उसके कुछ रूल्स हैं जो हम पहले समझ जाते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, comparison of rational numbers. We know that for any pair of numbers on number line, the number to the left is smaller than the other. That means अगर कोई भी नंबर लाइन है तो उसमें जो लेफ्ट हैंड साइड के नंबर होते हैं वो हमेशा स्मॉलर होते हैं राइट हैंड साइड के। अब आप इस नंबर लाइन को देखेंगे, अगर मैं आपसे कहूंगी कि माइनस वन और माइनस सिक्स में कौन सा स्मॉलर नंबर है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये वाला साइड होता है राइट साइड और ये होता है लेफ्ट साइड। तो माइनस वन और माइनस सिक्स को जब आप देखेंगे तो माइनस सिक्स जो है वो माइनस वन के कंपेयर में लेफ्ट हैंड साइड में है, तो वो क्या होगा, माइनस सिक्स जो होगा वो स्मॉलर होगा। तो वही उसमें दिया हुआ है कि on a number line the number to the left is smaller than the other. Always हमको देखना है कि जो नंबर है वो अगर लेफ्ट साइड में है तो वो स्मॉलर होगा। तो ये हो गया सबसे फर्स्ट रूल। अभी देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। Also if the numerator and the denominator of a rational number is multiplied by any non zero number then the value of rational number does not change, it remains the same. That is, अगर ये हमारा कोई Rational नंबर है, सपोज ए अपॉन बी कोई Rational नंबर है और हमने उसको सेम नंबर से, फॉर एग्जाम्पल हमने टू से मल्टीप्लाई किया न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी, बट यस ये जीरो नहीं होना चाहिए। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना नॉन जीरो नंबर, ये बस जीरो नहीं होने चाहिए। तो हम किसी भी, बट नंबर सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप ऊपर टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं नीचे थ्री से कर रहे हैं, नंबर शुड बी सिमिलर। तो के के हमने लिया है, फॉर एग्जाम्पल हमने टू लिया तो हम टू से मल्टीप्लाई किया न्यूमरेटर को और टू से मल्टीप्लाई किया डिनोमिनेटर से, तो जो हमारा Rational नंबर है उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है, वो एज इट इज रहती है, but K should not be zero, है ना। तो के जो है या जो हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं नंबर वो हमेशा जीरो नहीं होना चाहिए। अब हम सॉल्व करते हैं एग्जाम्पल नंबर वन। तो एग्जाम्पल नंबर वन में क्या दिया हुआ है, compare the number five upon four and two upon three, write using the proper symbol of less than, equal और ग्रेटर देन। तो ये दोनों को हमको कंपेयर करना है और हमें बताना है कि इनके बीच में कौन सा सिंबल आएगा, कौन स्मॉलर है या इक्वल है या ग्रेटर देन है। तो सबसे पहले हमको देखना होता है कि ये जो दोनों नंबर है, ठीक है, वो अगर उनके डिनोमिनेटर सिमिलर नहीं है तो हमको सबसे पहले डिनोमिनेटर सिमिलर करना होता है। तो डिनोमिनेटर कैसे सिमिलर करते हैं, इसका आप एलसीएम निकालेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो जैसे फोर और थ्री, इसका आपने एलसीएम निकाला तो वो कितना होता है, ट्वेल्व होता है। ट्वेल्व का मतलब क्या होता है कि फोर के टेबल में भी ट्वेल्व आएगा और थ्री के टेबल में भी ट्वेल्व आएगा।
तो देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, फाइव अपॉन फोर है, तो फाइव अपॉन फोर है तो फोर को हमको ट्वेल्व करना है, ठीक है, डिनोमिनेटर को ट्वेल्व करना है। तो इसमें हम फोर में क्या मल्टीप्लाई करें कि ट्वेल्व आ जाए, तो अगर हम फोर में थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा। और अगर हमने डिनोमिनेटर में थ्री मल्टीप्लाई किया है तो हमको न्यूमरेटर में भी थ्री मल्टीप्लाई करना होगा। तो ये हम फाइव अपॉन फोर को लिख सकते हैं फाइव इंटू थ्री और फोर इंटू थ्री, तो ये हो जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन और ये हो जाएगा फोर थ्री जा ट्वेल्व। सेकेंड Rational नंबर था टू अपॉन थ्री, तो टू अपॉन थ्री में हमने क्या किया, अब हम थ्री में क्या मल्टीप्लाई करें कि वो ट्वेल्व हो जाए, तो ऑब्वियसली हम थ्री में फोर मल्टीप्लाई करेंगे तो वह ट्वेल्व हो जाएगा। और अगर हमने डिनोमिनेटर में फोर मल्टीप्लाई किया है तो हमको न्यूमरेटर में भी फोर मल्टीप्लाई करना होगा। तो ये हो जाएगा टू फोर जा एट और ये हो जाएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व। तो आप देख सकते हैं कि हमको जो न्यू नंबर मिले वो क्या मिले, फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व और एट अपॉन ट्वेल्व। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इनके जो डिनोमिनेटर हैं वो सिमिलर हो गए हैं, यहाँ पे भी डिनोमिनेटर ट्वेल्व है और यहाँ पे भी डिनोमिनेटर ट्वेल्व है। और रूल के अकॉर्डिंग हमने देखा था कि अगर हम उसमें सेम नंबर मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो उससे Rational नंबर की वैल्यू चेंज नहीं होती है। That means this is equal to this and this one is equal to this. अब हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं, जैसे इनके डिनोमिनेटर सिमिलर हो गए तो ट्वेल्व और ट्वेल्व आ गए, ठीक है, और यहाँ है फिफ्टीन और यहाँ पे एट है। जब डिनोमिनेटर सिमिलर हो जाते हैं तो सिंपली हम देखते हैं कि बिगर नंबर कौन सा है। जैसे फिफ्टीन यहाँ पे बिगर नंबर है तो हम कह सकते हैं कि fifteen upon twelve is greater than eight upon twelve. अब हम इन नंबर को कंपेयर करेंगे तो फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व को हमने डेराइव किया था फाइव अपॉन फोर से, तो फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व के प्लेस पे हम लिख सकते हैं फाइव अपॉन फोर और एट अपॉन ट्वेल्व के प्लेस पे हम लिख सकते हैं टू अपॉन थ्री। तो ऑब्वियसली अगर यहाँ पे फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व ग्रेटर था तो यहाँ पे क्या होगा, फाइव अपॉन फोर जो है वो ग्रेटर होगा। That means ये दोनों को जब हमने कंपेयर किया तो हमने पाया कि therefore five upon four is greater than two upon three. अब हम इसका नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, compare the rational number minus seven upon nine and four upon five. तो इनको हम कैसे कंपेयर कर सकते हैं, अगर एक नंबर नेगेटिव है और दूसरा नंबर पॉजिटिव है तो हम इसको कैसे कंपेयर कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर भी डिफरेंट है एंड वन नंबर नेगेटिव है एंड वन नंबर पॉजिटिव है, तो उसको हम कैसे कंपेयर कर सकते हैं। सॉल्यूशन में हम कैसे देख सकते हैं, देखो अगर वन नंबर नेगेटिव है और वन नंबर पॉजिटिव है तो उसमें कोई टेंशन ही नहीं है, आपको सिंपली आप सिर्फ नंबर को देख के पहचान सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली जो नेगेटिव नंबर होते हैं वो नंबर लाइन में लेफ्ट हैंड साइड में होते हैं और पॉजिटिव नंबर जो होते हैं वो नंबर लाइन में राइट हैंड साइड में होते हैं। तो सिंपली आप इसको देख के एक बार में ही पहचान सकते हैं कि जो नेगेटिव नंबर होंगे ऑब्वियसली वो स्मॉलर होंगे। तो वही सेम चीज यहाँ एक्सप्लेनेशन पार्ट में भी दिया हुआ है A negative number is always less than a positive number, ठीक है। तो नेगेटिव नंबर हमेशा क्या होता है, स्मॉलर होता है पॉजिटिव नंबर के। Therefore minus seven upon nine is less than four upon five, ये हो जाएगा इसका आंसर। तो ये तो हो गया कि जब वन नंबर नेगेटिव है और वन नंबर पॉजिटिव है। एक और कंडीशन आ सकता है जिसमें दोनों नंबर क्या हो, नेगेटिव हो, तब आप कैसे कंपेयर कर सकते हैं कि कौन सा बिगर होगा, कौन सा स्मॉलर होगा या इक्वल होगा। तो देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, to compare two negative numbers. तो अब मैं आपको बताती हूँ कि टू नेगेटिव नंबर्स को हम कैसे कंपेयर कर सकते हैं। So let us verify that if a and b are positive numbers such that a is less than b, then minus a is greater than minus b. देखो इसका मतलब आपको समझ में आया क्या है। देखो अगर हमने कंसीडर किया कि a और b दोनों पॉजिटिव नंबर है, ठीक, और अगर b जो है वो ग्रेटर है a से, है ना, then अगर ये पॉजिटिव के केस में हुआ कि अगर b जो है वो ग्रेटर है a से, नेगेटिव नंबर के केस में ऑपोजिट हो जाएगा, मतलब माइनस ए जो है वो बिगर हो जाएगा माइनस बी के, मतलब जितना बड़ा पॉजिटिव नंबर होगा वो क्या होगा, उतना ही स्मॉलर होगा नेगेटिव के केस में, तो जस्ट ऑपोजिट होता है। जैसे अगर आप ये नंबर लाइन भी देखेंगे तो जैसे जैसे हम लेफ्ट में जाते हैं, जैसे मैं आपको बोलूं कि माइनस वन और माइनस सेवन में कौन सा बिगर होगा, लेफ्ट हैंड साइड में जाते हैं उतना ही नंबर स्मॉलर होते जाते हैं। तो अगर माइनस वन है वो बिगर होगा माइनस सेवन से, मतलब जितना ज्यादा बिगर होगा वो उतना ही स्मॉलर होगा in the case of negative numbers. जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है हमको, जैसे टू है एंड थ्री नंबर हमको दिए हुए हैं, तो three is greater than two, ठीक है, तो ये हो गया पॉजिटिव के केस में। बट अगर हम यहाँ पे नेगेटिव नंबर ले, माइनस टू और माइनस थ्री लें, तो इसका जस्ट जो साइन है इसको हमको जस्ट उल्टा कर देना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो माइनस टू होगा वो ग्रेटर होगा माइनस थ्री से। हम Rational नंबर की बात कर रहे हैं, देखो डिनोमिनेटर यहाँ पे सिमिलर है, तो फाइव अपॉन फोर है और ये सेवन अपॉन फोर है, ठीक है। जब डिनोमिनेटर सिमिलर होते हैं तो हम ऊपर देखते हैं कि न्यूमरेटर में कौन सा बिगर नंबर है, वो बिगर होता है। तो सिंपली अगर ये पॉजिटिव नंबर है दोनों, तो सेवन अपॉन फोर जो है वो बिगर होगा फाइव अपॉन फोर से, तो ये हो गया पॉजिटिव कंडीशन। अगर इसका सेम हम नेगेटिव कंडीशन ले, लाइक फाइव के प्लेस पे हम माइनस फाइव लें और सेवन के प्लेस पे हम माइनस सेवन ले, तो ये साइन को हमको उल्टा कर देना है। तो यहाँ पे क्या होगा, माइनस फाइव अपॉन फोर जो है वो बिगर होगा माइनस सेवन अपॉन फोर से। तो जस्ट हमको साइन को ऑपोजिट करना है। और अगर आप नंबर लाइन भी देखेंगे तो जो माइनस फाइव जो है वो माइनस सेवन के कंपेयर में क्या है, राइट हैंड साइड में, और ये मोर लेफ्ट हैंड साइड में है। That's why यहाँ पे माइनस फाइव अपॉन फोर जो है वो ग्रेटर होगा माइनस सेवन अपॉन फोर से। So verify the comparisons using a number line. तो ये हम क्या करते हैं, नंबर लाइन को यूज करके हम इसको वेरीफाई कर सकते हैं।
Now example third में एक और एग्जाम्पल हमको दिया हुआ है, compare the numbers minus seven upon three and minus five upon two. अभी आप कहेंगे कि सिंपली ये दोनों माइनस माइनस है तो माइनस सेवन और माइनस फाइव को हम देख के कर सकते हैं। Yes, that is in the second example, but यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर डिफरेंट है। तो सबसे पहला आपका जो काम होता है वो होता है डिनोमिनेटर्स को सिमिलर करना। उसको सिमिलर करने के बाद ही आपको कंपेयर करना होता है। अगर एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है तब तो आप डायरेक्टली कर सकते हैं। जैसे ये वाला जो केस था, यहाँ पे आपने देखा था कि ये नंबर नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, यहाँ पे डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो यहाँ पे हमको इसको सिमिलर करने की जरूरत नहीं है because negative will be always smaller than a positive number. But अगर आप कंपेयर कर रहे हैं टू नेगेटिव नंबर्स जिनके डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो सबसे पहले आपको उसका एलसीएम निकालना होगा और आपको उनका डिनोमिनेटर सिमिलर करना होगा। ठीक है, तो let us first compare seven upon three and five upon two. तो सबसे पहले हम इनको एज अ पॉजिटिव लेके हम इसका कंपेयर करते हैं, उसके बाद हम उसको नेगेटिव साइन में कन्वर्ट करेंगे। तो टू का एलसीएम कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो सबसे पहले हम डिनोमिनेटर सिमिलर करने का काम करते हैं। तो सेवन अपॉन थ्री हमने लिया फर्स्ट नंबर और ये थ्री है, तो हमने अगर हम थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स। और अगर आपने डिनोमिनेटर में टू से मल्टीप्लाई किया है तो आपको न्यूमरेटर में भी टू से मल्टीप्लाई करना होगा। तो ये हो जाएगा सेवन टू ज़ा फोर्टीन और ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स। तो हमको फर्स्ट नंबर मिल गया fourteen upon six. Second number था फाइव अपॉन टू, तो फाइव अपॉन टू जो है, टू में हम क्या मल्टीप्लाई करें कि सिक्स आ जाए, हम इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आ जाएगा। तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स और यहाँ पे हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया है तो यहाँ भी हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। डिनोमिनेटर सिमिलर करने के बाद जो फर्स्ट नंबर मिला वो था फोर्टीन अपॉन सिक्स और डिनोमिनेटर सिमिलर करने के बाद जो सेकेंड Rational नंबर था उससे हमको मिला फिफ्टीन अपॉन सिक्स। तो अब हम इसको कंपेयर करते हैं, जैसे ये फोर्टीन अपॉन सिक्स हमने लिख लिया और ये फिफ्टीन अपॉन सिक्स को लिख लिया, तो डिनोमिनेटर सिमिलर हो गए and fifteen is bigger than fourteen, so that means fifteen upon six is greater than fourteen upon six. तो फोर्टीन अपॉन सिक्स कहाँ से डिराइव हुआ था, इस नंबर से हुआ था, और ये जो है वो इस नंबर से डिराइव हुआ था। और इसके प्लेस पे फोर्टीन अपॉन सिक्स के प्लेस पे हम लिख सकते हैं सेवन अपॉन थ्री, क्योंकि हमने सेवन अपॉन थ्री से डिराइव किया था फोर्टीन अपॉन सिक्स को, और फिफ्टीन अपॉन सिक्स के प्लेस पे हम लिख सकते हैं five upon two. That means अगर ये नंबर बिगर था तो यहाँ पे भी ये नंबर बिगर होगा, that means five upon two is greater than seven upon three.
तो ये हो गया हमारा पॉजिटिव केस। और मैंने आपको बताया था कि रूल के अकॉर्डिंग क्या होता है कि जो पॉजिटिव नंबर में जो साइन होता है उसका जस्ट ऑपोजिट होता है नेगेटिव वाले में। तो अगर हम सेवन अपॉन थ्री के प्लेस पे माइनस सेवन अपॉन थ्री लिखे और फाइव अपॉन टू के प्लेस पे हमने ये वाला नंबर माइनस फाइव अपॉन टू लिखा, अगर पॉजिटिव में ये बिगर है तो नेगेटिव के केस में ये वाला नंबर जो है वो बिगर होगा। That means minus seven upon three is greater than minus five upon two. अब हम इसका लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं। देखो, इससे पहले वाले एग्जाम्पल में हमने देखा था कि दोनों नेगेटिव नंबर थे और उनके डिनोमिनेटर डिफरेंट थे। अभी यहाँ पे जो केस है, यहाँ पे क्या है, दोनों पॉजिटिव नंबर है और इनके डिनोमिनेटर डिफरेंट है। ठीक है, तो सबसे पहले हमको इनके डिनोमिनेटर को सिमिलर करना होगा। So three upon five and six upon ten are rational numbers, compare them. तो हमको इसको कंपेयर करना है। फाइव और टेन है तो डिनोमिनेटर सिमिलर करने के लिए फाइव को सिंपली हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन आ जाएगा। तो थ्री अपॉन फाइव जो है उसको हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया फाइव टू ज़ा टेन, और यहाँ पे भी हम टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इधर न्यूमरेटर में भी हमको टू से मल्टीप्लाई करना होगा, तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स। सो थ्री अपॉन फाइव को हमने डेराइव किया तो हमको मिला six upon ten. So therefore we can write three upon five equals to six upon ten. ये हमने क्यों लिखा, क्योंकि ये देखो ये सिक्स अपॉन टेन और ये भी क्या है सिक्स अपॉन टेन, दोनों सिमिलर नंबर है। सो that means ये दोनों Rational नंबर जो है वो क्या है, इक्वल है। कुछ और रूल्स भी हैं वो भी हम देख लेते हैं। The following rules are useful to compare two rational numbers. तो हमने जो किया ऑलरेडी आप वो रूल्स भी कर सकते हैं, उसके अलावा कुछ और यहाँ पे रूल्स भी दिए हुए ये भी आप फॉलो कर सकते हैं। If A upon B and C upon D are rational number such that B and D are positive and so B और डी जो है वो क्या है, पॉजिटिव नंबर है। तो यहाँ पे हम कुछ रूल्स हैं ये फॉलो करके भी हम नंबर को कंपेयर कर सकते हैं। तो देखो, if A into D is less than B into C, that अगर हमने ए और डी को मल्टीप्लाई किया और बी और सी को अगर हमने मल्टीप्लाई किया और अगर बी एंड सी का जो मल्टीप्लीकेशन है अगर वो ग्रेटर है तो क्या होगा, ए अपॉन बी जो है वो स्मॉलर होगा सी अपॉन डी से। तो ये हो गया फर्स्ट रूल। सेकेंड रूल क्या है, अगर हमने ए और डी को मल्टीप्लाई किया और बी और सी को मल्टीप्लाई किया और ये दोनों मल्टीप्लीकेशन के बाद दोनों अगर इक्वल हैं तो ये दोनों Rational नंबर इक्वल होंगे। लास्ट कंडीशन है, अगर हमने ए और डी को मल्टीप्लाई किया और बी और सी को हमने मल्टीप्लाई किया और अगर ए और डी का जो मल्टीप्लीकेशन था वो ग्रेटर था तो ए अपॉन बी जो है वो क्या होगा, ग्रेटर होगा सी अपॉन डी से। तो ये थ्री रूल्स जो है इसको फॉलो करके भी आप Rational नंबर को कंपेयर कर सकते हैं। सिंपली आपको ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना है और जो नंबर बिगर है उसके भी आप Rational नंबर को कंपेयर कर सकते हैं।
अब हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना practice set 1.2। First question है कंपेयर द फॉलोइंग नंबर्स। तो यहाँ पे हमको कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, उनको हमको कंपेयर करना है। तो क्वेश्चन नंबर वन में हमको दिया हुआ है माइनस सेवन और माइनस टू, ये दोनों आपको कंपेयर करने हैं। तो सिंपल टू रूल्स हैं जिनके अकॉर्डिंग आप इसको कंपेयर कर सकते हैं। सबसे पहला तो एक नंबर लाइन है। नंबर लाइन में मैंने आपको बताया था कि नंबर जो जितने लेफ्ट हैंड साइड में होता है वो उतना स्मॉलर होता है। तो अगर आप माइनस टू और माइनस सेवन को कंपेयर करेंगे तो माइनस टू के कंपेयर में माइनस सेवन जो है वो लेफ्ट हैंड साइड में है और माइनस टू जो है वो राइट हैंड साइड में है। तो ऑब्वियसली जो माइनस टू जो है वो क्या होगा, बिगर होगा, और माइनस सेवन जो होगा वो होगा स्मॉलर। क्वेश्चन नंबर वन लिख लिया। अब हम लिखते हैं इसका सॉल्यूशन। सिंपल रूल है जो हमने लिख लिया। If rule है ये आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है। सिंस अगर हम इसके पहले पॉजिटिव नंबर्स को ले रहे हैं, ठीक है, जैसे ये टू है और सेवन है, ये टू नंबर्स हमको दिए हुए हैं, तो हमने इसके पॉजिटिव फॉर्म में लिख लिया। तो पॉजिटिव फॉर्म में ऑब्वियसली जो सेवन है वो क्या है, बिगर है। तो अगर ये ए और बी से हमने इसको कंपेयर किया, तो अगर suppose B is greater than A, then अगर हमने माइनस टू और माइनस सेवन लिया, तो अगर सेवन जो है वो पॉजिटिव है और बिगर है तो नेगेटिव के केस में इसका जस्ट ऑपोजिट हो जाएगा, माइनस टू जो है वो ग्रेटर होगा माइनस सेवन से। या सिंपली आप नंबर लाइन में लेफ्ट हैंड साइड में कौन सा नंबर ज़्यादा लेफ्ट हैंड साइड में है और कौन सा राइट हैंड साइड में है, उसके अकॉर्डिंग भी आप कंपेयर कर सकते हैं नंबर्स को। क्वेश्चन है zero minus nine upon five. तो ये क्वेश्चन भी बहुत ट्रिकी है। आपको ये नहीं समझना है कि जीरो है तो वो सबसे स्मॉलर है, क्योंकि अगर आप नंबर लाइन को देखोगे तो जीरो के लेफ्ट हैंड साइड में सारे नेगेटिव नंबर्स आते हैं, मतलब जो नेगेटिव नंबर्स होते हैं उनसे बिगर होता है जीरो। तो अगर रूल्स के अकॉर्डिंग ये हम लिख सकते हैं on a number line minus nine upon five is to the left of the zero. तो हमेशा जो माइनस है वो जीरो के लेफ्ट हैंड साइड में होते हैं। So therefore if we will compare zero and minus 9 upon 5 and minus 9 upon 5, then 0 is always greater than minus 9 upon 5. अब हम सॉल्व करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे भी आप सिंपली देख सकते हैं ये जीरो है और यहाँ पे अभी पॉजिटिव नंबर है, तो ऑब्वियस, ऑब्वियसली जो पॉजिटिव नंबर्स हैं वो जीरो के राइट हैंड साइड में होते हैं, तो वो क्या होंगे, जीरो से बिगर होंगे। सिंपली ये हम लिख सकते हैं on a number line zero is to the left of eight upon seven, तो उसके लेफ्ट में है। So we can write therefore if we will compare eight upon seven and zero then always the positive number should be greater than zero.
नेक्स्ट क्वेश्चन है minus five upon four and one upon four. तो इसमें आप देखेंगे कि जो डिनोमिनेटर है वो तो सिमिलर है ही है, उसके साथ में आपको सिंपली दिख रहा होगा कि वन नंबर यहाँ पे नेगेटिव है और वन पॉजिटिव है, and we know that a negative number is always less than a positive number, क्योंकि वो उसके लेफ्ट हैंड साइड में होते हैं। तो ऑब्वियसली जो वन अपॉन फोर जो है वो ग्रेटर होगा माइनस फाइव अपॉन फोर से। तो सिंपली ये स्टेटमेंट हम लिख सकते हैं, we know that a negative number is always less than a positive number. तो हम यहाँ पे नंबर लिख लेते हैं कि माइनस फाइव अपॉन फोर और वन अपॉन फोर में से जो माइनस फाइव अपॉन फोर होगा it is lesser than one upon four, और ये हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट एग्जाम्पल है forty upon twenty nine and one forty one upon twenty nine. तो अगर आप दो Rational नंबर्स को कंपेयर करेंगे तो आप देखेंगे कि इनका डिनोमिनेटर क्या है, सिमिलर है। डिनोमिनेटर सिमिलर है तो ऑब्वियसली हम देखते हैं कि कौन सा नंबर बिगर है। तो 141 जो है it is greater than 40, so obviously 141 upon 29 will be greater than 40 upon 29. So we can write this statement here, the denominators of the given numbers are same. So you can see that 29 and 29, both the denominators are similar, and we know, so since we know that the 40 is smaller than 141, so we can write the conclusion. Therefore, if we will compare 40 upon 29 and 141 upon 29, then obviously this will be bigger than 40 upon 29. और ये हो जाएगा हमारा आंसर। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में फर्स्ट जो है rational number minus seventeen upon twenty and second rational number है माइनस थर्टीन अपॉन ट्वेंटी। अब हम इनको कंपेयर करते हैं। कंपेयर करेंगे तो आप देखते हैं कि ये दोनों क्या है, नेगेटिव नंबर है और इसके डिनोमिनेटर भी सिमिलर है, ठीक है। और मैंने आपसे उसका स्टेटमेंट हम लिख सकते हैं, here the denominators of the given numbers are same. तो यहाँ पे आप डिनोमिनेटर्स क्या है, सिमिलर है। तो सबसे पहले हम उनको पॉजिटिव लेते हैं। सिंस पॉजिटिव लेके कंपेयर करेंगे, जैसे हम 17 और 13 लिया, उसमें हमको पता है कि 17 जो होता है वो ग्रेटर होता है 13 से। सो देयरफॉर अगर हम इसका नेगेटिव नंबर लेंगे, नेगेटिव 17 और माइनस थर्टीन जब हम लेंगे तो ये साइन जो है वो ऑपोजिट हो जाता है। तो इस वाले कंडीशन में जो माइनस थर्टीन होगा वो ग्रेटर होगा माइनस सेवनटीन से। तो अब हम इसका फाइनल आंसर लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा देयरफॉर माइनस सेवनटीन अपॉन ट्वेंटी और माइनस थर्टीन अपॉन ट्वेंटी, जब इसको हम कंपेयर करेंगे तो माइनस थर्टीन अपॉन ट्वेंटी जो होगा वो ग्रेटर होगा माइनस सेवनटीन अपॉन ट्वेंटी से।
अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे है fifteen upon twelve and seven upon sixteen. So here the denominator of the given numbers are not the same. तो आप देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर्स जो है वो सेम नहीं है, तो इसको सिमिलर, आपको इसका डिनोमिनेटर सिमिलर करना होगा। तो डिनोमिनेटर सिमिलर करने के लिए आपको इसका एलसीएम निकालना होगा। तो एक तो होता है एलसीएम मेथड और उसके अलावा अल्टरनेट मेथड भी है, या तो आप इसको रिड्यूस करके फिर आप उसको सिमिलर कर सकते हो सिक्सटीन के, या एक और मैंने आपको जो मल्टीप्लाई करने वाला मेथड बताया था ए इंटू डी वाला, उसके अकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको एलसीएम मेथड के थ्रू फाइंड आउट करते हैं। तो सबसे पहले हम निकालते हैं एलसीएम। तो एलसीएम आपको आता है कैसे निकालते हैं, तो आप एलसीएम निकाल सकते हैं। तो एलसीएम ऑफ ट्वेल्व एंड सिक्सटीन, तो एलसीएम का मतलब क्या है कि कौन सा ऐसा नंबर है जो ये दोनों के टेबल में आता है। तो ये क्या होगा फोर्टी एट। तो फोर्टी एट जो है वो ट्वेल्व के टेबल में भी आता है और सिक्सटीन के टेबल में भी आता है। तो ये हमको मिल गया इसका एलसीएम। अब हम इसके डिनोमिनेटर को सिमिलर करते हैं, जैसे फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व है, ठीक है। तो हम फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व जो है, तो ट्वेल्व में हम क्या मल्टीप्लाई करें कि हमको फोर्टी एट मिल जाए, तो हम इसमें फोर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको फोर्टी एट मिल जाएगा। तो ये हो जाएगा ट्वेल्व फोर्टी एट और ये हो जाएगा हो जाएगा सिक्सटी। नेक्स्ट जो नंबर हमको दिया हुआ है सेवन अपॉन सिक्सटीन, तो सिक्सटीन में हम क्या मल्टीप्लाई करें कि हमको फोर्टी एट मिल जाए। तो सिक्सटीन में अगर हम थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको फोर्टी एट मिल जाएगा। तो ये हो जाएगा सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट और ये हो जाएगा सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। अब आप देख सकते हैं फोर्टी एट फोर्टी एट, तो दोनों जो है वो डिनोमिनेटर क्या हो गए, हमको सिमिलर मिल गए हैं। और ट्वेंटी वन, अब इसको हमको कंपेयर करना है क्योंकि फोर्टी एट फोर्टी एट तो क्या हो गए, सिमिलर हो गए। And since we know that sixty is greater than twenty one, ये हमको पता है। सो, अभी हम इसको कंपेयर कर सकते हैं। तो अगर हम सिक्सटी अपॉन फोर्टी एट लिखें और ट्वेंटी वन अपॉन फोर्टी एट लिखें तो इसमें से कौन सा ग्रेटर होगा, सिक्सटी अपॉन फोर्टी एट जो है वो क्या होगा, ग्रेटर होगा। तो सिक्सटी अपॉन फोर्टी एट में सिक्सटी अपॉन फोर्टी एट को हमने किससे डिराइव किया था, फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व से डिराइव किया था, और ट्वेंटी वन अपॉन फोर्टी एट को हमने डिराइव किया था सेवन अपॉन सिक्सटीन से। तो सिक्सटी अपॉन फोर्टी एट अगर ग्रेटर है तो फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व जो है वो ग्रेटर होगा सेवन अपॉन सिक्सटीन से। तो ये हो गया फर्स्ट मेथड। एक और आपको मैं अल्टरनेटिव मेथड बताती हूँ इसका।
मेथड में आप सिंपली क्या कर सकते हैं, वो जैसे फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व है, इसको आप रिड्यूस कर लो। रिड्यूस मतलब आप थ्री के टेबल से इसको कर सकते हो, तो ये हो जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा fifteen. That means five upon four जो है वो ट्वेल्व जो है इसको आप डिनोमिनेटर आपको सिमिलर करना है, ठीक है। तो फोर में अगर आप मल्टीप्लाई करोगे फोर, तो फोर से मल्टीप्लाई करना होगा। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और ये हो जाएगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो अब आप कंपेयर करेंगे, जैसे आपको मिला ट्वेंटी अपॉन सिक्सटीन मिला है और आप इसको कंपेयर करने वाले हैं सेवन अपॉन सिक्सटीन से, क्योंकि इनका डिनोमिनेटर सिमिलर हो गया है। तो ट्वेंटी जो होता है वो ग्रेटर होता है सिक्सटीन से, तो ये क्या होगा, ग्रेटर होगा। और ट्वेंटी अपॉन सिक्सटीन आपने कहाँ से डेराइव किया था, ये आपने डेराइव किया था फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व से, ठीक है। और ये था सेवन अपॉन सिक्सटीन। तो अगर ट्वेंटी अपॉन सिक्सटीन ग्रेटर है तो फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व भी क्या होगा, ग्रेटर होगा सेवन अपॉन सिक्सटीन से, और ये हो जाएगा आपका आंसर। तो ये हो गया मेथड टू। एक और मेथड है जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, ये वाला मेथड जो है, इस मेथड के थ्रू भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमको दिया हुआ है minus twenty five upon eight और minus nine upon four. So here the denominators of the given numbers are not same. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या है, वो सेम नहीं है। तो हमको क्या करना होगा, पहले हमको इसके डिनोमिनेटर को सिमिलर करना होगा। तो सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर है और यहाँ पे एट है, तो इसका एलसीएम भी एट होगा। और सिंपली आप ऐसे भी पहचान सकते हो कि अगर आप फोर में टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी आपको एट मिल जाएगा। तो ये हम लिख लेते हैं LCM of eight and four equals to eight. तो एलसीएम एट और फोर का एलसीएम कितना होता है, एट होता है। तो सबसे पहले जो हमारा नंबर है वो हम लिख लेते हैं। तो ये है माइनस नाइन अपॉन फोर जो है, इसको हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो माइनस नाइन अपॉन फोर है, इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं टू से, क्योंकि हम फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको एट मिलेगा। तो ये हो जाएगा नाइन टू ज़ा एटीन और ये हो जाएगा फोर टू ज़ा एट। आप देख सकते हैं कि minus twenty five upon eight और माइनस एटीन अपॉन एट जो है, इनके डिनोमिनेटर्स जो हैं वो क्या हो गए हैं, सिमिलर हो गए। और अगर हम ट्वेंटी फाइव और एटीन जो है इसको अगर हम करें तो हम लिख सकते हैं since twenty five is greater than eighteen, ये हमको पता है, ठीक है। तो ये हम लिख सकते हैं therefore twenty five अपॉन एट और अगर एटीन अपॉन एट जो है इसको हम कंपेयर करें एज अ पॉजिटिव नंबर तो ऑब्वियसली ट्वेंटी फाइव जो है वो ग्रेटर है। तो ये क्या होगा, इसके नेगेटिव फॉर्म में लें लाइक फाइव अपॉन एट और माइनस एटीन अपॉन एट हम लेंगे तो इसका जो साइन है वो जस्ट इसका ऑपोजिट हो जाएगा। That means minus eighteen upon eight जो है वो ग्रेटर हो जाएगा माइनस एटीन अपॉन। और अब हम इसका फाइनल आंसर लिख लेते हैं। तो ये है minus twenty five upon eight और हमें पता है कि माइनस एटीन अपॉन एट जो है इसको हमने डेराइव किया था माइनस नाइन अपॉन फोर से डेराइव किया था। तो अगर अब हम इन दोनों को कंपेयर करें तो यहाँ पे माइनस एटीन अपॉन एट अगर ग्रेटर है तो obviously minus nine upon four जो है वो ग्रेटर होगा minus twenty five upon eight से, और ये हो जाएगा इसका आंसर। सॉल्व करते हैं next question twelve upon fifteen and three upon five. So here the denominators of the given numbers are not same. यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इसके डिनोमिनेटर सेम नहीं है, तो हमें इसका एलसीएम निकालना होगा। या सिंपली आप फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी ये फाइव थ्री से फिफ्टीन ही होगा। ऐसे भी आप समझ सकते हैं। तो आप लिख सकते हैं LCM of fifteen and five equals to, तो फिफ्टीन और फाइव का एलसीएम कितना होता है, फिफ्टीन होता है। तो ये सिर्फ नंबर को हम सेकेंड वाले Rational नंबर को लेके हम इसके डिनोमिनेटर को सिमिलर कर सकते हैं। तो सेकेंड Rational नंबर है three upon five. So three upon five जो है तो फाइव को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको फिफ्टीन मिलेगा। तो हम न्यूमरेटर में भी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन और ये हो जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन। तो अभी हमने इसके डिनोमिनेटर को सिमिलर कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि फर्स्ट नंबर हम ले सकते हैं एज अ ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन और सेकेंड नंबर जो है वो हमने निकाला है नाइन अपॉन फिफ्टीन। अभी हम लिख सकते हैं since if we will compare twelve and nine, तो हमको पता है कि ट्वेल्व और नाइन में ट्वेल्व जो होता है वो ग्रेटर होता है नाइन से। सो हम लिख सकते हैं therefore if we will write twelve upon fifteen and nine upon fifteen, so obviously क्या होगा, ग्रेटर होगा नाइन अपॉन फिफ्टीन से। Therefore we can write twelve upon fifteen और नाइन अपॉन फिफ्टीन के प्लेस पे हम लिख सकते हैं थ्री अपॉन फाइव, क्योंकि हमने थ्री अपॉन फाइव से डिराइव किया था नाइन अपॉन फिफ्टीन को। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं थ्री अपॉन फाइव। तो यहाँ पे ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन ग्रेटर था तो यहाँ पे भी क्या होगा, ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन जो होगा वो ग्रेटर होगा थ्री अपॉन फाइव से।
ये भी हम सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है माइनस सेवन अपॉन इलेवन और minus three upon four. So here the denominators of the given numbers are not same. तो अगेन हमको इसके डिनोमिनेटर को सिमिलर करना होगा। सो, यहाँ पे सकते हैं, so you can write LCM of eleven and four equals to forty four. तो इसका एलसीएम कितना होता है, फोर्टी फोर होता है। तो अब हम इसके डिनोमिनेटर को सिमिलर कर लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट नंबर है माइनस सेवन अपॉन इलेवन। तो इलेवन में हम क्या मल्टीप्लाई करें कि हमको फोर्टी फोर मिल जाए, इसमें हम फोर मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर में भी हमको फोर मल्टीप्लाई करना होगा। तो सिंपली हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये हो जाएगा सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी एट और ये हो जाएगा इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर। तो ये हो गया फर्स्ट नंबर। सेकेंड नंबर हमको दिया हुआ है माइनस थ्री अपॉन फोर। तो फोर में हम क्या मल्टीप्लाई करें कि हमको फोर्टी फोर मिल जाए, इसमें हम इलेवन मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको फोर्टी फोर मिल जाएगा। तो न्यूमरेटर में भी हम इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो जब ये हमको मल्टी तो हमको मिलेगा थ्री इलेवन ज़ा और इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री और ये हो जाएगा इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर। तो हमने डिनोमिनेटर को सिमिलर कर लिया तो फर्स्ट नंबर हो गया minus twenty eight upon forty four और सेकेंड नंबर हो गया minus thirty three upon forty four. अब हम इसको कंपेयर करते हैं। जैसे डिनोमिनेटर्स तो सिमिलर हो गए, so we can write since अभी आप इसको ट्वेंटी एट और थर्टी थ्री इसको आप कंपेयर करेंगे तो ये आप लिख सकते हैं ट्वेंटी एट और थर्टी थ्री। अगर आप इसको एज अ पॉजिटिव सेंस में लेंगे तो थर्टी थ्री जो होगा वो ग्रेटर होगा थर्टी थ्री से हैं। देयरफॉर हम इसको पॉजिटिव सेंस में लिख लेते हैं ट्वेंटी एट अपॉन फोर्टी फोर और इधर है thirty three upon forty four. So obviously जब ये पॉजिटिव है तो थर्टी थ्री अपॉन फोर्टी फोर जो होगा वो ग्रेटर होगा twenty eight upon forty four से। अब हम इसको माइनस के फॉर्म में लिख लेते हैं तो ये हो जाएगा minus twenty eight upon forty four और ये हो जाएगा minus thirty three upon forty four. जब ये माइनस होता है तो इसका जो सिंबल होता है वो उल्टा हो जाता है। तो ये अभी थर्टी थ्री है तो जब हम इसको नेगेटिव करेंगे तो minus twenty eight upon forty four जो होगा वो क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा। अब इसके एक्चुअल फॉर्म में हम लिखते हैं कि minus twenty eight upon forty four को हमने डेराइव किया था माइनस फोर फोर्टी फोर को हमने डेराइव किया था माइनस थ्री अपॉन फोर से, ठीक है। तो ये दोनों से कंपेयर करें तो ये एज it is रहेगा। तो twenty eight upon forty four के प्लेस पे हमने लिखा है माइनस सेवन अपॉन इलेवन, तो ये क्या होगा, ग्रेटर होगा माइनस थ्री अपॉन फोर से, और ये हो जाएगा हमारा आंसर। जो इसके साथ ही हमने practice Set 1.2 कंप्लीट कर लिया है। अब हम जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में। Thank you.